चटे भाई, चटे बहन, कि अब इंटर्स तुम्हारे भी सुबा जल्दी उटकर पढ़ने के सपने को चकना चूर कर रही हैं? तो आज मैं 5 स्टेप्स बताने वाला हूँ, जिससे तुम बिना अलाम के ठंडी ठंडी सुबा में भी आसानी से जल्दी उट पाओगे स्टेप 1, रात में जो बहुत नीन आ चुकी हो, सोने के ठीक पहले एक पूरा ग्लास पानी का पी हो ठंडी मौसम की वज़े से वैसे भी वाश्रूम जादा लगती है, तो अगली सुबा प्रेशर बिना किसी अलाम के, तुम्हें बाथरूम तक पहुचा देगा स्टेप 2, अब तुम्हारे पास दो चॉइस है, एक की वापस बेड में घुसना है, या दूसरा पढ़ाई करनी है, पर भया नीन तो अभी भी खुली नहीं, एक्जैटली, तो अब जाए हनुमान बोलके, ठंडे शावर के नीचे खड़े हो जाओ स्टेप 3, अब अगर तुम 5 या 6 बजे पढ़ने बैठते हो, तो हो सकता है भाहर अभी भी अंधेरा हो, और डिम लैट फिर से नीन ला देगी, तो अपने रूम में जितनी भी लाइट्स है, उनको आन करके पढ़ने बैठो